सो हे गाइस, आज की इस वीडियो में हम unboxing करने वाले हैं Samsung Galaxy M33 smartphone की। हालांकि ये स्मार्टफोन हमारे पास काफ़ी दिनों पहले आ गया था, बट अभी टाइम मिल रहा है मुझे unboxing करने का। तो आज की इस वीडियो में रिटेल यूनिट की अमेज़न से मैंने परचेज़ करके मंगाया है इस स्मार्टफोन को, उसकी unboxing करने वाला हूँ और सिंपल से आपको कैमरा सैम्पल्स वगैरह सब कुछ दिखाने वाला हूँ। इस वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। इस वीडियो को लाइक कर देना एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो बस कर देना। सो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं without wasting any time.
So guys, ये बॉक्स हमको अमेज़ोन की तरफ से देखने को मिल जाता है। हालांकि मैं काफ़ी लेट वीडियो अपलोड कर रहा हूँ यूट्यूब पर, ये वीडियो मैंने काफ़ी दिनों पहले बना लिया था, बट टाइम ही नहीं मिला, मैं आज अपलोड करने जा रहा हूँ। तो इसको सिंपल से हम इसको कट करते हैं एंड आगे का जो बॉक्स आपको सैमसंग का देखने को मिलता है उसको हम निकालते हैं। तो जल्दी से हम कट करके इस बॉक्स को निकाल लेते हैं और आपको पर्चा देखने को मिल जाता है अमेज़ोन का। और मुझे इशू ये आया कि मुझे सील पैक डिब्बा नहीं मिला अमेज़ोन के में, तो मैं इसको रिप्लेसमेंट भी कराने वाला हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं खुला डिब्बा मिला है मुझे, तो इसको मैं एक सील थी उसको काटता हूँ मैं एंड बॉक्स को इधर पर ओपन कर लेता हूँ। बॉक्स काफ़ी ज़्यादा पतला सा देखने को मिल जाता है क्योंकि इस पर आपको चार्जर अडाप्टर देखने को नहीं मिलता। इस पर हम देख लेते हैं कि आपको इस पर क्या कुछ देखने को मिलता है। इसको हम ओपन करते हैं एंड इधर पर आपको type C to type C cable देखने को मिल जाती है और साथ में कुछ आपको इधर पर मैनुअल इंटरफेस देखने को मिल जाता है, कुछ पेपर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, फ़ोन के सिम इजेक्टर टूल देखने को मिल जाता है। इतना कुछ आपको देखने को मिलता है। इसको साइड पर रखते हैं एंड बॉक्स पर आपको फ़ोन बस देखने को मिल जाता है और फ़ोन कुछ इस तरह का देखने को मिलता है। ये मुझे पन्नी पर डस्ट भी थोड़ा सा देखने को मिली है क्योंकि ओपन बॉक्स था, तो रिप्लेस करा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसको मैं रैप को हटाता हूँ एंड फ़ोन की जो डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम देखने को मिल जाती है। कुछ लोग बोल रहे थे कि भाई अठारह हज़ार के हिसाब से फ़ोन की डिज़ाइन अच्छी नहीं है, बट पर्सनली मुझे डिज़ाइन काफ़ी बेस्ट पसंद आई है। डिज़ाइन में आपको कोई भी कमी देखने को नहीं मिलती, जैसे कि आप देख सकते हैं डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा बेस्ट इधर पर आपको देखने को मिल रही है। फिनिश काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है मैट फिनिश के साथ में। और साथ में गाइस हम डिस्प्ले की बात कर लें, थोड़ा सा डिस्प्ले में आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा क्योंकि डिस्प्ले उतनी ज़्यादा आपको बेस्ट देखने को नहीं मिलती। इधर पर हम स्विच ऑन करते हैं एंड डिस्प्ले आपको दिखाते हैं डिस्प्ले आपको कैसी देखने को मिलती है। इधर पर हमको जो डिस्प्ले देखने को मिलती है वो इधर पर हमको देखने को मिल जाती है 6.7 इंचेस की डिस्प्ले बड़ी सी देखने को मिल जाती है। और साथ में I P S L C D display आपको या फिर टी एफ टी डिस्प्ले आप बोल सकते हैं, बट टी एफ टी के अकॉर्डिंग मुझे कलर्स I P S जैसे ही लग रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कलर्स आपको काफ़ी ज़्यादा बेस्ट देखने को मिलते हैं। 120 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ में इस फ़ोन की आपको डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, तो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस आपको इस डिस्प्ले का देखने को मिलने वाला है, जैसे कि आप देख ही सकते हैं। और साथ में कुछ इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन भी इधर पर देखने को मिल जाते हैं, तो इनको सिंपल से आप अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। जैसे कि इसको हम अनइंस्टॉल करते हैं तो सिंपल से इधर पर आप कोई दिक्कत नहीं है, अनइंस्टॉल कर सकते हैं। बट कुछ इंस्टॉल एप्लीकेशन देखने को मिल जाते हैं और अपडेट्स करते हैं तो आपके पास फिर से वही एप्लीकेशन आ जाते हैं। जैसे कि इस जोश एप्लीकेशन को हम अनइंस्टॉल करके देखते हैं तो हो जाता है आसानी से, जैसे कि आप देख सकते हैं।
और साथ में डिस्प्ले आपको स्मूथ देखने को मिलती है, कोई भी डिस्प्ले पर कमी देखने को नहीं मिलती, जैसे कि आप देख सकते हैं। बस थोड़ा सा आपको बेजल्स से कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, क्योंकि इस फ़ोन के बेजल्स ऐसे देखने को मिलते हैं जैसे दस बारह हज़ार का स्मार्टफोन अगर आप यूज़ कर रहे हो, ऐसा कुछ आपको बेजल्स देखने को मिलते हैं। और हम अपडेट्स की बात कर लें तो इस फ़ोन पर out of the box Android 12 देखने को मिल जाता है, जैसे कि हम आपको दिखा देते हैं सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में। सिंपल से इधर पर जैसे कि आप देख सकते हैं एंड्रॉयड 12 हमको आउट ऑफ the box देखने को मिला है, जो कि बहुत ही अच्छी बात हो जाती है कि लेटेस्ट एंड्रॉयड वर्जन के साथ में आ जाता है। और साथ में कैमराज की बात करें तो 50 मेगापिक्सल का आपको प्राइमरी कैमरा सेंसर देखने को मिल जाता है, सेकेंडरी आपको 5 मेगापिक्सल का और टू टू मेगापिक्सल के दो कैमरास और भी आपको इधर पर देखने को मिल जाते हैं। तो हम फोटो क्लिक करके देखते हैं तो फोटो काफ़ी ज़्यादा बेस्ट आती है इस फ़ोन के बैक कैमरे से, कोई भी डाउट आपको देखने को नहीं मिलेगा इस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से। फोटोज़ आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने को इधर पर मिल जाती हैं। और साथ में जैसे कि आप फ़ोटो के सैंपल्स भी देख सकते हैं, ये हमारे दिन की फ़ोटोज़ हैं, तो जैसे कि आप देख सकते हैं क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेटर आई है इधर पर, कलर्स कॉन्ट्रास्ट भी काफ़ी ज़्यादा इधर पर बेटर आए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इधर पर लो लाइट की फ़ोटोज़ मैंने कैप्चर नहीं की हैं, बट जो लाइट लाइटिंग की कंडीशन थी उस पर काफ़ी ज़्यादा फ़ोटोज़ बेस्ट आई हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। जो फ्लावर की कलर्स वगैरह आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा नेचुरल से आए हैं, काफ़ी ज़्यादा बेस्ट आपको फ़ोटोज़ देखने को मिल रही है। जैसे कि इस फोटो को भी देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा आपको बेस्ट देखने को मिल रही है। हल्का सा ब्लर इफेक्ट भी आ जाता है अगर आप पास से खींचते हैं। ये कुछ वीडियो है टेन एट्टी पी में थर्टी एफ पी एस की वीडियो है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी देखने को मिलती है, फोकस भी काफ़ी अच्छे से एडजस्ट कर रहा है कैमरा। और साथ में ये कुछ फ्रंट कैमरे की फ़ोटोज़ हैं, इन पर भी आपको अच्छी खासी डिटेल देखने को मिल जाती है, बट एट मेगापिक्सल का कैमरा है उसी हिसाब से आपको डिटेल देखने को मिलती है। ऐसा भी नहीं बोल सकते का, काफ़ी ज़्यादा आपको बेस्ट फ़ोटोज़ देखने को मिल जाती हैं, एवरेज सी फ़ोटोज़ आपको देखने को मिल जाती हैं, जैसे दस से बारह हज़ार के रेंज के फ़ोन पर देखने को मिलती है। तो ठीक सा कैमरा है फ्रंट, बट बैक कैमरा आपको अच्छा देखने को मिल जाता है। और साथ में इस फ़ोन के परफॉर्मेंस की बात कर लें तो परफॉर्मेंस आपको अच्छी खासी देखने को मिल जाती है इस फ़ोन की, क्योंकि प्रोसेसर भी आपको पैंतीस हज़ार की रेंज वाले सैमसंग के जो स्मार्टफोन पर देखने को मिलता है वही प्रोसेसर इधर पर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ा काफ़ी अच्छा स्मूथ एक्सपीरियंस इधर पर आपको देखने को मिल जाता है। मल्टीटास्किंग वगैरह आप करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा बेस्ट देखने को मिलता है। ऐप ओपनिंग भी काफ़ी ज़्यादा बेस्ट इधर पर हो जाती हैं, कोई भी दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगी। बट थोड़ा सा अगर आप काफ़ी देर से यूज कर रहे हैं तो एप्लीकेशन जो बैकग्राउंड है वो थोड़ा सा क्लोज हो जाते हैं। एंड डिस्प्ले के कलर्स आप देख सकते हैं, कोई बोलता था कि भाई टी एफ टी डिस्प्ले है तो इतने अच्छे कलर्स नहीं है, बेकार कलर हैं, बट I P S जैसा ही कलर मुझे इधर पर देखने को मिले। ये टी एफ टी पैनल है जो वो वैसा टी एफ टी पैनल नहीं है जैसे कि पहला आता था, बट ये I P S जैसा ही पैनल है। मुझे बिल्कुल भी डिफरेंस देखने को नहीं मिला I P S display से स्विच करने में।
भले ही मैं एमोलेड डिस्प्ले अभी तक यूज़ करता हूँ, बट स्विच करने में मुझे कोई भी दिक्कत नहीं आई। कलर्स आपको काफ़ी ज़्यादा बेस्ट देखने को मिलेंगे। और साथ में अच्छी बात यह है कि इधर पर आपको डेडिकेटेड माइक्रो एसडी कार्ड का स्लॉट भी देखने को मिल जाता है। दो सिम एक एसडी कार्ड बड़ी आसानी से इस फ़ोन पर आप यूज़ कर पाएंगे, जो कि बहुत ही अच्छी बात हो जाती है। तो ओवरऑल फ़ोन अच्छा देखने को मिलता है। मैंने सिक्स वन ट्वेंटी एट वाला मंगाया था, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिली, काफ़ी अच्छा फ़ोन देखने को मिला। बट थोड़ा सा हीटिंग इशू आपको फेस करना पड़ेगा इस फ़ोन पर। आ, बाकी आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। जब आप ज़्यादा हैवी यूज़ करते हैं तो फेस करना पड़ता है, जब कैमरा ज़्यादा यूज़ करते हैं। बाकी अच्छा है, उतना हीटिंग इशू भी नहीं है। ओवरऑल फ़ोन अच्छा है। मुझे अठारह हज़ार की रेंज का पड़ा है। अगर आप डिस्काउंट लगा के लेते हैं आपको काफ़ी कम में पड़ जाएगा। सो गाइस, जितनी कुछ अनबॉक्सिंग थी। Thanks for watching guys.